नमस्कार, गूड इवनिंग, स्वागर्ट है आप लोंका, हमारी चैनल टार्विता लोक मैं, और मैं गौर्णने इजन पुना एक बार विश्व भोगोल के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ, चर्चा उनिये आज इस्या महाधिप पर जो कि विश्व का सबसे वड़ा महा महाधुफ की विश्व है आपके महाधुफ कर आप दो के सिक्या समझी महा लागा फेश्या महाधिप एकनाम कैस्पियन और आपके सागला रूस एक ऐसा देश है जो इरोप और एसिया द online महाधुपू में है, रूस और रूस के साथ साथ तुर्की। तो आपको तुर्की रखनाश अब मैं रूस समझा रहो हूँ। तो रूस एक ऐसा देश है जो एरोप और एस्या दौनों महादूइपों में है तो रूस का हुआ है भाग जो एस्या महादूइप में है तो रूस का हुआ है भाग जो एस्या महादूइप में है उसे एक नाम दे दिया गया साइवेरिया साइवेरिया तो रूस का जो भाग एशिया महादीप में है उसको आम नाम देते हैं साइवेरिया तो साइवेरिया का मतलब है रूस से और किस वाली रूस से जो एशिया महादीप में है आंगे देखेगा यहां से पहले हम मैपिंग करा देते हैं आपको एक वार तो पहले दे यहां पर एक देश से जिसका नाम है रश्या यहां पर एक देश से जिसका नाम है रूस रूस के निचे यहां पर एक देश से मंगोलिया मंगोलिया के निचे चीन और चीन के निचे यहां भारत तो भारत चीन मंगोलिया रूस बड़ बड़े देश हैं अच्छे सियाद रख तो A.C.A. महाधीब के पूरी भाग है, A.C.A. महाधीब के पूरी भाग में जो महासागर है, उस महासागर का नाम है प्रिशान्त महासागर, कौन सा महासागर है, तो यहाँ पर एक महासागर, इस महासागर का नाम प्रिशान्त महासागर, इस प्रिशान्त महासागर में एक यहां पर है जापान देश के पास जापान सी एक यहां पर है चीन के पास यलो सी और एक और चीन के नीचे इस चैना सी हो गया आंगे बढ़ियेगा इस चैना सी के नीचे तो यहां पर एक सी है साउथ चैना सी से आंगे बढ़ियेगा तो यहां पर फिलिपीन सी है फिलिपीन यहां पर आँगे बढ़िएगा तो यहां पर हम लोग कहाँ पहुंच जाएंगे हम लोग पहुंच जाएंगे Indian Ocean आपको यार रखना है प्रसांत मात सागर में एशिया के पास कई मात्पोर सागर हैं जो बारबार देख चाम पूछे जाते हैं हम लोग यहां से पढ़ते हैं जापान देश से कहां से पढ़ते हैं जापान देश से मैं पढ़ाना इस्टार्ट कर रहा हूं आप देख रहे हैं अगर आप अच्छे से देख रहे हैं तो आपको दिख भी रहा होगा जो जापान देश है जो आप गिरीन कलर से दिख रहा है जापान देश के चारो और पानी है जापान देश के चारो और पानी इसलिए जापान जो है वो एक दूइपिये देश है जापान किस परकार का देश है तो जापान दूइपिये देश है दूइपिये देश ऐसे देशों को कहा जाता है जो दूइब पर निर्मित हो और दूइब किसे का जाता है धरातर का एक ऐसा भाग जिसके चारो और जल हो तो उसको हम नम दे देते हैं दूइब तो जापान एक दूइब प्येदे से यानि जापान के चारो और पानी पानी है आप जापान एक जो दोफिय देश से इस दोईप के अंतरगत कई सारे इस देश के अंतरगत कई सारे दोईप हैं आपको कई सारी तो याद ने रखना है चार याद रखना है आपको एक का नाम है होकेडो होकेडो एक दोईप का नाम है होनसू एक दोईप का नाम है क्योईफू और एक दोईप का नाम है सिकोको यह जापान के 4 important दोईप हैं जिनको आपको यार रखना है होकेडो, हॉनसू, क्योऊईफू और सिकोको ठीक नव knowsu दोईप जो है हॉनसू दोईप पर जापान की राताने टोकियो है जापान की राधाने टोकियो जापान की राधाने टोकियो कहां पर है तो जापान की राधाने टोकियो होंसु दूइपर है जापान की राधाने टोकियो किस दूइपर है होंसु अब टोकियो के बारे में सुनिएगा टोकियो जो है सहर है जापान का जापान की राधानी है यह है पूरे विस्टु का सरवाधिक जनसंख्या वाला सहर पुरेविस्तु का सरवाधिक जनसंख्या वाला सहर अगर सरवाधिक जनसंख्या वाला देश पूंचा जाए तो चीन और सबसे अधिक जनसंख्या वाला सहर पूंचा जाए तो सहर के लिए यार रखने आपको होंसू होंसू जो है सोरी सहर के लिए कौन सा टोक्यो टोक्यो जो है वो बिसका सरवादिक जनसंख्या वाला सहर है कौन सा टोक्यो के दुई पर है जापान दुई पर है ठीक ना चलिए जब जापान की निच्छे बढ़ेंगे तो यहाँ पार एक देश है यह देश का नाम है फिलिपिन्स की राधानी जो है फिलिपिन्स फिलिपिन्स की राधानी है फिलिपिन्स की राधानी मनीला है फिलिपिन्स की राधानी कहाँ पर है तो फिलिपिन्स की राधानी मनीला है और इस फिलिपिन्स की राधानी मनीला में अंतर राष्टिये अन्तर राष्टिये चावल अनुसंधान केंद्र है अनुसंधान अनुसंधान केंद्र तो अन्तर राष्टिये चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है तो फिलिपिन्स के राधानी मनीला में अन्तर राष्टिये चावल अनुसंधान केंद्र है आपको याद रखना है ठीक ना फिलिप्निस के आगर नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक देश है इस देश का नाम है इंडोनेशिया इंडोनेशिया देश एक ऐसा देश है जो एक दूईपिय देश का उधार है मतलब इसके भी चार ओर पानी है इंडोनेशिया की चरोर भी पानी है प्रसांत मासागर और हिंद मासागर यहाँ पर प्रसांत है और यहाँ पर इंडियन उस यहाँ प्रसांत और हिंद मासागर की बॉर्डरी पर है इंडोनेशिया अगर माली जी का आप से डेनमार के देश का अधिकार और माली जेगाव से पूछा या तब बिस्ट का सबसे बड़ा दूइप सम्हू का उमसा है तो बिस्ट का सबसे बड़ा दूइप सम्हू है इंडोनेशिया बिस्ट का सबसे बड़ा दूइप सम्हू का नाम बता है इंडोनेशिया मतलब यहां पे लगो 12,000 दूइफ हैं कितना दूइफ हैं लगब 12,000 मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि विस्व का सबसे बड़ा दूइफ है दूइफ का मतलब एक और दूइफ समू का मतलब कई सारे तो यह जो इंडोनेशिया है वो एक दूइफ समू है कहने कम अब यहां पार रादानी जकारता है अब सुनो इंडोनेशिया में सरवादिक मुस्लिम आवादी है बिसका सरवादिक इसलाम धर्ब के लोग बिसमे सरवादिक मुस्लिम आवादी वाले देस का नम बताईए ऐसा की कुछ नहीं पूछा आता है बिसकी सरवादिक मुस्लिम आवादी वाले इसका नाम बता हीगा, इंडोनेशिया, एक दूइपी ए देश का उधारण है, राधानी जकारता है, 12,000 के लगवग दूइप हैं, प्रसांत और हिंद, यहां पर देखिएगा, तो यहां पर हिंद है, कई सारे दूइप हैं, कई सारे दूइप हैं, जैसे जावा दूइप है सोमातरा दूइप है बोर्नियो दिप है तो यहाँ पर कई सारे दूइप है आपको एक भी याद नहीं रखने है नई इस परकार से कुश्चन नहीं आता है तो आप इसको रहने देजेगा इस परकार से आप इंडोनेशिया की उपर बढ़ेंगे नहीं आपको मैं बताता हूं एक देश यहाँ पर यहाँ देश से श्टार करने है बंगलानदेस के बाज़ वसे मायमार भारत का परूची है मायमार मायमार के आँगे बढ़ियेगा तो यहाँ पर देशे जिसका नाम है ठाइलेंड कौनसा है ठाइलेंड Thailand के आँगे बढ़ियेगा तो एक देश से Bangkok ठीक ना बढ़कि Thailand देश से Bangkok तो उसकी रादा नहीं है तो Myanmar है Thailand है एक और देश से Cambodia कौंसा है Cambodia तो इन देश्टों के बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं ठीक ना तो एक देश से आपका Myanmar एन मयामार आँगे आपका जो है व। थाइलेंड है Thailand के ओर देखेंगे तो बी अतनाम है यहां पर इकौंसा है यहां बियत नाम है अब बियत नाम की उपर देखेंगे तो यहां पर लाओस है और ठीक ना तो यहां पर लाओस है अब इन देशों के बारे में चर्चा करते हैं तो सबसे पहले मयामार आप जानते हैं जो यहां पर हमाले परवत है हमाले परवत का विश्थर मयामार तक फैला है हम हमाले पर्वत को मयामार में एक नाम दिया जाता है तो हमाले पर्वत को मयामार में एक नाम दिया जाता है नाम क्या है? तो मयामार देश में मयामार मयामार देश में हमाले पर्वत को एक नाम दिया जाता है और हमाले पर्वत को नाम दिया जाता है अराकान यूमा हमाले पर्वत को मयामार में किस नाम से जाना जाता है तो हमाले पर्वत को मयामार जिसमें अराकान यूमा कहते है मयामार की रादानी नैपीदा है मयामार की रादानी नैपीदा है मैयामार की रादानी नेपीदा है और नेपीदा जो है नेपीदा है जिस नदी के किनारे है उस नदी का नाम सालवी नदी है तो मैयामार की रादानी नेपीदा किस नदी के किनारे विस्य हुई है तो मैयामार की रादानी नेपीदा सालवी नदी के किनारे है दूसरी बात मयामार में एक और नदी बैती है इस नदी का नाम एरावदी जो एरावदी नदी है यह मयामार की सबसे लंबी नदी है एरावदी जो नदी है वो मयामार की सबसे लंबी नदी है और इसे मयामार की गंगा कहते हैं क्या कहते हैं गंगा मयामार की ठीक ना तो एरावादी नदी को नाम दिया जाता है मयामार की गंगा अब मयामार की आंगे बढ़िएगा तो एक देश से जिसका नाम है थाइलेंड और थाइलेंड की रादानी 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 च्छाओ फ्राया नदी कौँसी नदी है च्छाओ फ्राया नदी बैंकॉंक इसी नदी किनारे बसा है एक दो एक देश और है यहाँ पर और इस देश का नाम है कंबोडिया कंबोडिया को प्राचिन काल में कंपूचिया कहते थे कंबोडिया को प्राचिन काल में किस नाम से जानते थे तो कमबोडिया को प्राचिन काल में कमपूचिया नाम से जाना जाता था किस नाम से कमपूचिया और जो कमबोडिया की राधानी वह नाम पे है कमबोडिया की राधानी नाम पे है और जिस नदी किनारे वसी है उस नदी का नाम मेकांग नदी कौन सी नदी यहाँ पर तो यहाँ पर एक नदी बसी नदी है जिस नदी का नाम है मेकांग नदी तो यहाँ पर एक नदी है आपको नदी का याद रखना है मेकांग तो कमबोडिया की रादानी मेकांग नदी किनारे है एक नाम ब्रमुत नदी है और ब्रमुत नदी के लावज़ जो दूसरी नदी आज़ी आपर जाती है उस नदी का नाम क्या है? तो सनदी का नाम है गंगा एक का नाम है ब्रहंपुत्र और दूसरी का नाम है गंगा अब अगर इसके आंगे आजाएंगे तो उपर है भूटान, भूटान की रादानी थिभू आँगे आजाएंगे तो यहां पर भारत और भारत की उपर चलेंगे तो नेपाल नेपाल की रादानी काठवांडो अब जब नेपाल पर बढ़ेंगे तो यहां पर चाइना यानि तिबत है तिबत में पठार है जिसका नाम है तिबत का पठार है जिसका नाम है तिबत का पठार और यह है जो तिबत का पठार है विस्त का सबसे उचा पठार है विस्त का सबसे उचा पठार होने के कारण इसे विस्तु की च्छत कहते है वर्ल्ड आप दा रूफ ठीक ना या रूफ आप दा वर्ल्ड विस्तु की च्छत इसे कहा जाता है विस्तु की च्छत कहा जाता है किसको तिबबत के पठार को तिबबत के पठार को विस्तु की च्छत कहते हैं और तिबबती लोग जो है बोईस तिबबत के पठार को एक और नाम से जानते हैं तिबबती लोग तिबबत के पठार को नाम किस नाम से जाते हैं तो पामीर्स पामीर का पठार के नाम से भी जाना जाता है तिबबत के पठार को चलिए तो यहां पर तिबबत का पठार होग चीन के मद्द से होते हुए एक नदी बहती है एक नदी है जो रूस और चीन के मद्द से होकर बहती है विसकी दो महा सक्तियां एक का नाम रूस और दूसरे का नाम क्या है एक का नाम रूस तो दूसरे का नाम चीन तो रूस और चिन की सीमा से होते हुए एक नदी बहती है उस नदी का नाम है अमूर नदी नदी का नाम क्या है तो इस नदी का नाम है अमूर नदी जो रूस और चिन की सीमा बनाती है कई बार कुशन पोचा जाता है कि रूस और चीन की सीमा वनाने वाली नदी का नाम अता ये तो रूस और चीन की सीमा वनाने वाली नदी का नाम है आपकी अमूर नदी ठीक ना अमूर नदी यहीं पर रूस में आप देख रहे हैं यहाँ पर रूस में यहाँ पर एक जील है और रूस में जो जील है जील का नाम बैकाल है रूस में एक जील है जिसका नाम बैकाल जील है और यह बैकाल जील विस्सु की सबसे गहरी जील है विस्सु की सबसे गहरी जील तो विस्सु की सबसे गहरी जील का नाम बैकाल कहां पर है रूस और रूस के किस बाग में है तो रूस के किस बाग में है जिस बाग में है एस्य वाले बाग में है यानि साइवेरिया में है तो बैकल जिलका आपर है साइवेरिया में है इसे परल आप इसलिए साइवेरिया में है इसका एक नाम और है बैकल जिलका साइवेरिया में उनिक करन परल आप साइवेरिया कहते है परल आप साइवेरिया किस नाम से जानना जाता है तो इसको नाम जिया जाता है परल आप साइवेरिया तो परल आप साइवेरिया के नाम से किस से जाना जाता है तो परल आप साइवेरिया के नाम से जाना जाता है आपका बैकाल छील को तो पैकल जील को परल अब साइवेरिया कहते हैं यह यह रूस में है और रूस के किस भाग में है तो एश्या वाली भाग में है चलिए आंगे देखते हैं आगे देखते हैं अब इस साइड आ जाते हैं तो यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है कजाकिस्तान कजाकिस्तान देश और कजाकिस्तान देश में एक जील है कौनसा देश है कजाकिस्तान एक जील है जिसका नाम है बालकस जील कजाकिस्तान में जील है और कजाकिस्तान में जील है इसका नाम है बालकाजील कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान कजाकिस्तान की नीचे यहां पर एक देश है कजाकिस्तान की नीचे एक देश है उजवेकिस्तान कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान देशों की सीमा पर एक सागर है और इन दोनों देशों की सीमा पर जो सागर है इस सागर का एक नाम है और इस सागर का नाम क्या है? अरल सागर क्या नाम है? अरल सागर तो कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान की सीमा पर एक सागर है और यहाँ पर जो सागर यह सागर का नाम है आपका क्या है अरल सागर है तो नाम आपको याद रखना है अरल सागर किन दो दिसों की सीमा पर है तो आपका जो अरल सागर होगा है दो देशों की सीमा पर है एक देश का नाम है कजाकिस्तान और एक देश का नाम है उजवेकिस्तान तो कजाकिस्तान और उजवेकिस्तान की सीमा पर अरल सागर है एक हो गया कजाकिस्तान, एक है उजवेकिस्तान, एक है तुर्कमेनिस्तान, एक है तुर्कमेनिस्तान, एक है तुर्कमेनिस्तान, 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 तुर्कमेनिस्त और एक कनम उजवेक्तिस्तान तो कजातिस्तान और उजवेक्तिस्तान की सीमा पर एक सागर है और इस सागर का नाम है अरल सागर है आँगे देखेगा यहां पर एक सागर है और इस सागर का नाम है कैस्पियन सागर के नाम है तो यहां पर एक सागर इस सागर का नाम है कैस्प यहां पर इस देश का नाम है πगदाद, ठीक न, तो एक देश है एरान और एक देश है इराज रहाख, तो एरान और इराग, इरान और इराज से होते काल में नाम दिया जाता था दजला एवं फरात इनी नदियों को प्राचिन काल में किस नाम से जाना जाता था तो दजला और फरात के नाम से जाना जाता था इन नदियों के बीच के छेतर में ही बिस्य की प्राचिन सब्विताओं में से एक मेसो पोटामिया मेसो पोटामिया की सब्विता विक्षित हुई ठीक ना? दो नदिया हैं, एक नाम है यूफरेटस, एक नाम है टगरिस, यानि दजला और फडात, इन्हीं नदियों की बीच के सब्विताओं में से एक मेसो पोटामिया की सब्विता विक्षित हुई कहाँ पर है? इरान और इराग देश में बैती है, कहाँ पर बैती है? इरान और इराग, जो इरान देश है, इरान देश में दो मातपुन मरुस्तल है, एक मरुस्तल का नाम है दस्त एक काविर इरान में है दस्त एक काविर मरुस्तल और इरान में एक और मरुस्तल है जिसका नाम है दस्त एलुट तो इरान देश में दो महत्पून मरुस्तल है एक नाम है दस्त एक काविर और एक का नाम क्या है तो एक अनाम दस्ते लोट कहां के मरुष्टल है इरान के मरुष्टल है आपको याद रखना है अब देखेगा इरान के अगर आगे वड़ेंगे तो यहाँ पर परसिया की खाड़ी है कौन सी खाड़ी है परसिया यहाँ पर अदन की खाड़ी है और यहां पे लाल सागर है तो लाल सागर अदन की खाड़ी और यहां पर ओमान की खाड़ी या पारस की खाड़ी एक ही बात है तो बीच वाला जो छेतर बच गया है ए वाला जो छेतर है जिसको मैंने अंडलान किया है ठीक ना, इस वाले छित्र को एक नाम दिया गया, इसके तीन और पानी है, इसलिए से वाले छित्र को एक नाम दे दिया गया प्रायदीप और इस प्रायदीप का जो नाम, इस प्रायदीप का नाम है अरब प्रायदीप इस प्रायदीव का नाम क्या है तो इस प्रायदीव का नाम है अरब प्रायदीव विस्तु का सबसे बड़ा प्रायदीव कौन सा है तो अरब प्रायदीव है जिसके एक और लाल सागर है एक लोग परसिया की खाड़ी अब फारस की खाड़ी है और एक और क्या है अदन की खा कि यहीं तो यहां पर एक देस हो जाता है और इस डेस का नामें साओदी अरब अरब का जो सबसे बड़ा देश है अरब रादीप का उसका नाम साउदी अरब और साउदी अरब की रागानी क्या है तो कई बार पूछी गई है रियाद साउदी अरब की रागानी रियाद साउदी अरब में एक मरुस्तल है जिसका नाम क्या है रूब अलखाली तो साओधी अरब में एक मरुस्तल है और साओधी अरब में जो मरुस्तल है उस मरुस्तल का नाम है रूब अलखाली कहाँ पर साओधी अरब में है अरब राधी पर साओधी अरब में अरब राधी पर एक मरुस्तल जिसका नाम है रोबल खाली साउधी अरब के निचे देखेगा तो यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है यमन ठीक ना यमन है और यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है ओमान ओमान की जब उपर वड़ेंगे तो यहाँ पर एक देश है ओमान के ऊपर जिसका नाम है UAE अरब राइदीग पर ही है UAE संयुक्त अरब अमीराथ संयुक्त अरब अमीराथ संयुक्त अरब अमीराथ तो संयुक्त अरब अमीराथ कौँसा संयुक्त अरब अमीराथ कहां पर है तो संयुक्त अरब अमीराथ अरब राइदीग पर है बिल्कु किनारी पर वसा है यहां पर परसिया की खाड़ी या ओमान की खाड़ी के किनारे कहा है ओमान की खाड़ी के तट पर ओमान की खाड़ी के तट पर ठीक ना यहां पर यहां पर है ओमान की खाड़ी और इससे थोड़ा और बढ़ियेगा UAE और UAE की राधानी अबुधावी यह UAE से और थोड़ा उपर बढ़िएगा तो आपको एक देश मिलेगा जिसका नाम है कतर UAE के थोड़ा उपर बढ़िएगा तो एक देश मिलेगा कतर और कतर की राधानी कहां पर है तो कतर की राधानी यह दोहा अब इसी प्राइद पर और उपर बढ़ेंगे साओधी अरब की उपर तो यहां पर इराग इराग के बार में बता चुके है इराग की उपर एक देश है जिसका नाम है सीरिया इराग की उपर एक देश है जिसका नाम है सीरिया यानि साओधी अरब की ओपर साओधी अरब की ओर उपर बढ़न जाएंगे तो एक देश से जिसका नाम है सीरिया सीरिया और सीरिया की राधानी दो मश्क है सीरिया में एक मरुस्तल है और सीरिया में जो मरुस्तल है इस मरुस्तल का नाम है सीरियन मरुस्तल सीरिया में एक मरुष्थल है और इस मरुष्थल का नाम क्या है तो सीरिया में जो मरुष्थल है इस मरुष्थल का नाम है सीरियन मरुष्थल यहाँ पर सीरिया और यहाँ पर साओधी अरब सीरिया और साओधी अरब के बीच में एक देश है जिसका नाम है जॉरडन यहां पर है आप मैप में देख सकते हैं सिरिया और साओधी अरब के मद में एक देश बसा है जिसका नाम है जॉरडन और जॉरडन देश में एक सागर है लबनता वाला सागर है जिसका नाम है मिरत सागर जॉर्डन देश में एक सागर है और जॉर्डन देश में जो सागर है उस सागर का नाम है मिर्त सागर कौन सागर है तो जॉर्डन देश में जो सागर है उस सागर का नाम है आपका मिर्त सागर आपको याद रखेंगे जॉर्डन में मिर्त सागर है थो एयो गए इसके उपर वड़ियेगा तुर्की देश है एक तुर्की तो लेशे और तुर्की राधनी तुर्की राधनी अंकारा तुर्की अंकार देखिए गा के orama फिर से भी बहुत इंप्रोटैन्ट है पुछ ली और जाती है यैसे कातर की कई बार क्या होते हैं important इस थल पूछ ले जाते हैं कि फला फला सहर कहा परिस्ते थे इस परिकार से आप से question पूछ ले जाते हैं इसलिए बोला हूँ कि मैं आपको अच्छी से याद रखना है कहा पर कौन सा पिले से बहुत जानना मात्रा में पूछा जाता है ठीक न तो यहाँ पर मैंने important important मतला साओधी अरब साओधी अरब के उपर Jordan Jordan के उपर Syria और Syria के उपर Turkey तो ठीक है तुर्की देश जो है तुर्की देश में एक जील है और तुर्की देश में जील उस जील का नाम बान जील बान जील यहाँ पर और यहाँ पर मिरिशागर बान जील और मिरिशागर इबिश्टो के सरवादे के लवड़ता वाली जील है लवड़ता वाली जील है यानि इन जीलों में पानी की अगर एक लीटर पानी लेते हैं तो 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 Great Salt Lake, कहां पर है? USM Great Salt Lake, और Great Salt Lake आपके कहां पर है? तो USM है इतना हो गया? तो आज हमने आपको important important जो देश थे उनसे पर्चा कराया भारत के नीचे यहां पर स्री लंका भारत के नीचे स्री लंका, यहां पर मैं confirm करा चुका हूँ भारत के और नीचे बढ़ यहां तो माल्दीब और माल्दीब की रायदाने माले एसिया माल्दीब का सबसे चोटा देश एसिया माल्दीब का सबसे चोटा देश कौन सा? माले जिसकी रायदानी माले है देश का नाम क्या है? देश का नाम है माल्दीब महाधीब तो देश है और उसकी राइदानी माले अच्छा माली जिगा पूंचा जाए Asia महाधीब कर सबसे बड़ा देश तो रूस कई जगा पर चीन लिखा है चीन नहीं है रूस सबसे बड़ा रूस पर बारत ठीक नवा तो रूस है बड़ा रूस बड़ा है रूस के बारत आपका कौन आज जाएगा चीन और चीन के बाद आपका आजाएगा भारत तो important important जो देश थे आज हमने Asia महादीब के आपको देशों से अउगत करा है कल मिलेंगे तो Asia महादीब के मादपूर नदिया और नदियों के साथ-साथ Asia महादीब के मादपूर मरुस्तल जितने मरुस्तल आज करा देगे है कुछ मरुस्तल आज करा देगे है कुछ मरुस्तल कल करा देगे तो नदी मरुस्तल परवत पठार इनके बारे में हम बिस्तर चर्चाप से करेंगे कल के वीडियो में जो हमारा A.C.A. महादीप का दूसरा लेक्चर होगा आज सर्व हमने देशों के बारे में अबगत कराया है किसके राधानी क्या है क्या बिसेश्ता है साथी साथ एक दो जहांपर महरुस्तल थे उनसे ठीक ना यहांपर यह याद रखना है साथी अरब में जो प्रायदीप है वो अरब प्रायदीप है विस्तु का सबसे बड़ा प्रायदीप ठीक ना तो आज यही रख लेते हैं इसके आंगे कल मिलते हैं तो कल इसके आंगे चर्चा करते हैं कल तक के लिए जैहिन गुड़ नाइट